हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। सॉल्यूशन वाली यूनिट हमने स्टार्ट कर ली थी और फर्स्ट यूनिट में हमने पढ़ा था types of solution and different types of concentration, ये हमारी कंप्लीट हो गई थी। आज हम पढ़ेंगे ideal and non ideal solution and Henry law. तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आरपीएससी ये बनाती है कि आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन है। तो यहाँ पर बेसिकली आइडियल सॉल्यूशन की तीन मस्ट कंडीशन है, वो फॉलो होनी ही चाहिए। अगर वो तीन कंडीशन फॉलो हो रही है तो सॉल्यूशन आइडियल सॉल्यूशन है, अगर वो फॉलो नहीं हो रही तो सॉल्यूशन आइडियल सॉल्यूशन नहीं है। ठीक है, अब जो तीन कंडीशन है वो क्या है आइडियल सॉल्यूशन की? पहली जो कंडीशन है वो है आपके del H mix equals to zero. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप क्या कर रहे हैं, सॉल्यूशन बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? सॉल्यूशन बना रहे हैं। दो कंपोनेंट है, समझने के लिए मान लीजिए दो कंपोनेंट है, हमने दोनों लिक्विड ले लिए। ठीक है, समझने के लिए हम बात कर रहे हैं। ये हमने क्या करा, दो लिक्विड ले लिए, ये मैंने कहा ए है और ये मैंने कहा बी है। ठीक है, वॉल्यूम भी मैं क्या कर लेता हूँ, बराबर ले लेता हूँ टेन एम एल और ये भी टेन एम एल लेता हूँ। अब मैंने क्या करा, इन दोनों को मिक्स करा। इन दोनों को मिक्स करने के बाद मैंने क्या करा, दोनों को एक में ले लिया और सॉल्यूशन बना दिया। ठीक है, ये हो गया ए प्लस बी का सॉल्यूशन। ठीक है, ए प्लस बी, ये मैंने सॉल्यूशन बना दिया। अब यहाँ पर जब मैंने दोनों को मिलाया, ठीक है, मैंने दो कंपोनेंट ले लिए समझने के लिए, दोनों लिक्विड ले लिए ए और बी, और इन दोनों को मैंने मिलाया। तो जब मैंने इन दोनों को मिलाया तो यहाँ पर आपको चेक क्या करना है कि ए जो है उसमें भी एक हीट कंपोनेंट था और बी जो है उसमें भी एक हीट कंपोनेंट था। तो जब मैंने दोनों को मिलाया तो हीट में कोई चेंज तो नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि जब आप सॉल्यूशन बना रहे हो तो ना तो हीट निकलनी चाहिए ना हीट आनी चाहिए, मतलब ना तो हीट का एब्जॉर्प्शन होना चाहिए ना ही एमिशन होना चाहिए, मतलब ऊष्मा ना तो अवशोषित होनी चाहिए ना ही उत्सर्जित होनी चाहिए। तो कहने का मतलब यह है कि जब हीट चेंज जीरो होगा, इसका मतलब जो हीट पहले थी सेपरेटली, टोटल हीट उसके बराबर आ रही है। मतलब इसकी मान लीजिए हीट मैंने कहा एच ए थी और इसकी एच बी थी, और सॉल्यूशन में जब आपने मिलाया तो कितनी आ रही है, H A plus H B. Heat में जो है कोई चेंज नहीं हुआ, मतलब दोनों की जो सेपरेटली हीट थी वो दोनों के ऐड करने के बाद बराबर है, ना दोनों को मिलाने के बाद ना तो कम हुई ना ज्यादा हुई। तो वहां पर डेल एच मिक्स क्या आ रहा है, जीरो। इसका मतलब प्रोसेस जो है वो ना तो एंडोथर्मिक है ना एक्सोथर्मिक है, ना तो हीट एब्जॉर्ब हो रही है ना ही हीट एमिट हो रही है। ये पहली कंडीशन है कि हीट चेंज नहीं होना चाहिए। ठीक है, सिंपल सा आप याद रख सकते हो, डेल एच मिक्स क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ना तो जीरो से कम होना चाहिए ना जीरो से ज्यादा होना चाहिए, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है, Del V mix equals to zero. इसको समझना थोड़ा और आसान है। कैसे? यहाँ पर मैंने पहले मेंशन कर दिया कि भाई दोनों जब मैंने सेपरेटली लिए थे तो ये भी 10 एम एल था और ये भी 10 एम एल था। अब नॉर्मली हम क्या सोचेंगे कि जब दोनों को मिलाएंगे तो कितना आना चाहिए, 20 एम एल। अगर 20 एम एल आ गया एक्यूरेटली, इसका मतलब वो आइडियल सॉल्यूशन है। अगर मान लीजिए 20 से थोड़ा कम हो गया, थोड़ा ज़्यादा हो गया, इसका मतलब वो आइडियल सॉल्यूशन नहीं है। तो दूसरी कंडीशन क्या है, डेल we mix क्या होना चाहिए, जीरो। इसका मतलब ये हुआ कि इनिशियल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम क्या होना चाहिए, सेम। इनिशियल वॉल्यूम मतलब सेपरेटली दोनों का वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम मतलब सॉल्यूशन बनाने के बाद जो वॉल्यूम आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, सेम। सेम का मतलब क्या है, टेन और टेन ट्वेंटी, और फाइनल वॉल्यूम क्या आ रहा है, ट्वेंटी। अगर सेम आ रहा है तो आइडियल सॉल्यूशन है। से, सेम आप हीट के लिए कह सकते हो, सेपरेटली जो हीट आ रही है और सॉल्यूशन के बाद जो हीट आ रही है वो क्या आनी चाहिए, सेम आनी चाहिए। तो ये दो कंडीशन हो गई, बहुत ही सिंपल सी बात है। Del H mix equals to zero, del V mix equals to zero. इसमें बहुत ज्यादा आपको कोई डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, सिंपल सा याद रखना है। अब जो थर्ड जो है आपके कंडीशन, वो इंपॉर्टेंट है। क्या है, Raoult's Law और हेनरी लॉ को जो है फॉलो करना चाहिए। तीसरी कंडीशन क्या है आइडियल सॉल्यूशन की, कि Raoult's Law और हेनरी लॉ को ओवरऑल रेंज ऑफ कंसंट्रेशन पर फॉलो करना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि अगर Raoult's Law को फॉलो कर रहा है solution over the whole range of concentration और हेनरी लॉ को फॉलो कर रहा है, तो वो जो सॉल्यूशन है वो क्या कहलाएगा, आइडियल सॉल्यूशन। तो यहाँ पर तीन कंडीशन हो गई, डेल एच मिक्स जीरो होना चाहिए, डेल we mix zero होना चाहिए, और तीसरी कंडीशन क्या है, Raoult's Law का और हेनरी के जो लॉ है उसका नियम का आपको क्या करना है, पालन करना है। सॉल्यूशन को क्या करना है, पालन करना है। अगर वो पालन कर रहा है इन दोनों नियम का तो वो आइडियल सॉल्यूशन है, और अगर पालन नहीं कर रहा तो आइडियल सॉल्यूशन नहीं है। अब ये Raoult's Law और हेनरी लॉ क्या है ये हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Raoult's Law की। अब देखिए Raoult's Law को समझने से पहले आपको वेपर प्रेशर को जानना होगा कि भाई वेपर प्रेशर क्या है, हिंदी में कहते हैं वाष्प दाब। वेपर प्रेशर जैसे नाम से ही पता चल रहा है, मान लीजिए ये कंटेनर है और ये मैंने एक लिक्विड ले लिया, ठीक है। अब ये जो लिक्विड है ये क्या है, साम्य में है। किसमें है, साम्य में, इक्विलिब्रियम में है। ऊपर की सतह मैंने बंद कर दी तो इससे और थोड़ा इमेजिनेशन क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा, ये लिक्विड है और ये एयर है। अब जो एयर होगी उसमें होगा क्या कि जो लिक्विड है उसकी वेपर प्रेजेंट होगी, ठीक है, लिक्विड आप जो भी है मान सकते हैं, वॉलेटाइल होना चाहिए। इसको आप चाहे तो पानी मान सकते हैं, चाहे तो कुछ और मान सकते हैं। अब मैंने आपसे क्या कहा कि एक कोई भी बर्तन है, कोई वेसल है या कोई बीकर है जो कि क्या है, क्लोज होना चाहिए। ठीक है, अब आप ये मत कहना सर ये तो बीकर जैसा नहीं लग रहा, कुछ भी आप इमेजिन कर सकते हैं। नीचे लिक्विड फॉर्म है और ऊपर जो खाली स्पेस है वो उसमें उसकी वेपर प्रेजेंट है। तो होगा क्या कि ये साम्य में, साम्य में होने का मतलब क्या है कि ये लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो सकता है और ये वेपर लिक्विड में कन्वर्ट हो सकती है। और साम्य का मतलब क्या है, जिस रेट से लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो रहा है उसी रेट से वेपर जो है लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है। अब यहाँ पर सिंपल सा आप इसको ऐसे समझें कि जो वेपर है वो इस लिक्विड पर एक प्रेशर लगा रही है, उसको ही हम वेपर प्रेशर कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर वेपर प्रेशर किस चीज को बताता है? वेपर प्रेशर बताता है एस्केपिंग टेंडेंसी को। मतलब जिस लिक्विड का वेपर प्रेशर ज्यादा है, इसका मतलब ये हुआ कि उसकी ज्यादा वेपर बनी है, और ज्यादा वेपर बनी है इसका मतलब लिक्विड ने ज्यादा वेपर बनाई है, मतलब लिक्विड की एस्केपिंग टेंडेंसी क्या है, ज्यादा है। ठीक है, तो अभी के लिए इतना समझना काफी है कि वेपर प्रेशर होता क्या है। अब यहाँ पर हमने क्या कहा कि ये एक लिक्विड है और उसका वेपर प्रेशर है, तो यहाँ पर आपने क्या कहा कि ये जो लिक्विड है इसका वेपर प्रेशर है। अब क्योंकि ये प्योर फॉर्म में है, तो जैसे मैंने कहा कि ये कोई लिक्विड है जिसको मैंने कह दिया ए है, तो इसका जो प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर है उसको मैं कह रहा हूँ पी not a. क्या कह रहा हूँ, पी not है, प्योर फॉर्म में है। ऐसे दूसरा कंपोनेंट मैंने कहा कि ये बी है, ठीक है, ये बी कह दिया और ये इसकी वेपर हो गई, तो प्योर फॉर्म में इसका वेपर प्रेशर है बी। तो यहाँ पर आपको क्या समझ में आ रहा है कि मैंने क्या करा, अभी अलग-अलग सेपरेटली लिया, एक लिक्विड ए लिया और एक लिक्विड बी लिया, प्योर फॉर्म में दोनों, और दोनों का मैंने क्या करा, वेपर प्रेशर मेजर करा। तो जो वेपर प्रेशर आया उसको मैंने कह दिया ए का वेपर प्रेशर है पी not a और बी का वेपर प्रेशर है पी not be. अब ये दोनों अलग-अलग लिक्विड हैं तो दोनों की वैल्यू भी अलग-अलग आएगी, पी not a की अलग आएगी, पी not be की अलग आएगी। अब यहाँ पर अगर मैं टोटल प्रेशर की बात करूं तो क्योंकि यह एक ही कंपोनेंट है तो टोटल प्रेशर किसके बराबर आएगा, पी not a के बराबर आएगा। और यहाँ पर अगर मैं बात करूं टोटल प्रेशर की तो टोटल प्रेशर किसके बराबर आएगा, पी not be के बराबर आएगा, क्योंकि एक ही कंपोनेंट है। अब मैंने क्या करा, सॉल्यूशन लिया किसका, इन दोनों का। अब यहाँ पर मैंने दो कंपोनेंट मिक्स कर दिए, ए प्लस बी, तो जो वेपर होगी वो भी दोनों की होगी, ए प्लस बी की। अब यहाँ पर आपके वेपर प्रेशर क्या होगा, तो Raoult's Law यहाँ पर एक्सप्लेन करता है कि इस केस में वेपर प्रेशर क्या आएगा। तो Raoult's Law क्या कह रहा है, Raoult's Law ये कह रहा है कि अब यहाँ पर अगर मैं सिंपल कहूँ कि अब जो वेपर प्रेशर है उसको मैं मेंशन कर रहा हूँ एक बार को कि अब ये जो दोनों की वेपर है तो दोनों का कोई ना कोई प्रेशर होगा दोनों कंपोनेंट का, जिसको मैंने क्या कहा कि जो प्रेशर आ रहा है इन दोनों का सेपरेटली पी ए और पी बी, तो जो टोटल प्रेशर है वो दो कंपोनेंट के प्रेशर की वजह से है। तो मैंने क्या कह दिया कि जो पी है वो किसके बराबर है, P A plus P B के बराबर है। लेकिन अभी पी ए और पी बी क्या आएगा वो मैंने मेंशन नहीं किया है। मैंने क्या कह दिया कि क्योंकि दो कंपोनेंट है तो दोनों कंपोनेंट का जो प्रेशर है वो मैंने ऐड कर दिया और वो किसके बराबर आ रहा है, टोटल प्रेशर के बराबर आ रहा है। अब यहाँ पर एक कंपोनेंट के प्रेशर को हम क्या कहेंगे, पार्शियल प्रेशर। क्यों? आंशिक दाब। आंशिक दाब क्यों कह रहे हैं? क्योंकि अंश है, टोटल नहीं है। टोटल किसकी वजह से? दोनों की वजह से। तो एक जो एक कंपोनेंट है उसका आंशिक दाब कितना हो गया, पार्शियल प्रेशर पी ए, और जो दूसरा कंपोनेंट भी उसका आंशिक दाब कितना हो गया, पार्शियल प्रेशर पी बी। तो टोटल प्रेशर किसके बराबर है, पी ए और पी बी के बराबर है। लेकिन पी ए कितना आएगा और पी बी कितना आएगा, ये किसने बताया, Raoult's ने। Raoult's ने सिंपल सा क्या कहा कि जब आप सॉल्यूशन बना रहे हैं, या फिर आप ऐसे कहें कि एक सॉल्यूशन है जिसमें आपके दो कंपोनेंट है, ठीक है, तो दो कंपोनेंट में जो एक कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट की बात करते हैं, एक कंपोनेंट जो वॉलेटाइल है, वॉलेटाइल का मतलब जिसकी वाष्प बन रही है, एक कंपोनेंट जो वॉलेटाइल है उसका सॉल्यूशन में प्रेशर कितना आएगा, उसके प्योर फॉर्म में प्रेशर के into multiply by, sorry multiply by उसका मोल फ्रैक्शन। इसका मतलब क्या हुआ कि Raoult's ने क्या कहा कि एक कंपोनेंट का जब सॉल्यूशन में हम बात कर रहे हैं उसका प्रेशर कितना आ रहा है, पार्शियल प्रेशर जो है जिसको हम पीए कह रहे हैं, वो आएगा उसके प्योर फॉर्म में प्रेशर के बराबर, और साथ में मल्टीप्लाई में क्या करेंगे हम, उसका मोल फ्रैक्शन, मोल भिन्न मल्टीप्लाई में आएगा। मोल भिन्न क्या होता है ये मैं आपको बता चुका हूँ मोल कंसेप्ट में, सॉरी मोल कंसेप्ट में नहीं, हमने सॉल्यूशन में पढ़ा था। सेम मैं क्या कह सकता हूँ कि जो पीबी है, कंपोनेंट बी है, अब ये वॉलेटाइल होगा तो इनकी वैल्यू आएगी और वॉलेटाइल नहीं होगा तो वैल्यू नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि वॉलेटाइल है तो पी not a की वैल्यू है और पी not be की वैल्यू है, तो यहाँ पर मैं दोनों वॉलेटाइल मान रहा हूँ। तो मैंने क्या कहा, पीबी किसके बराबर आएगा, पी not be और एक्स बी। तो अब जो टोटल प्रेशर हम कहते हैं पी ए और पीबी के बराबर आएगा, तो Raoult's Law ने क्या कहा कि पी ए किसके बराबर है, P not A X A के बराबर, और पीबी किसके बराबर है, P not B X B के बराबर। यही Raoult Law है। Raoult का नियम क्या है कि एक सॉल्यूशन में एक कंपोनेंट का जो प्रेशर आ रहा है, पार्शियल प्रेशर, वो किसके बराबर है, उसके प्योर फॉर्म में पार्शियल प्रेशर मल्टीप्लाई बाय उसका मोल फ्रैक्शन। ये आपके Raoult का लॉ है। तो इसके अकॉर्डिंग जब आप टोटल प्रेशर निकालेंगे तो अब आप पीए को रिप्लेस कर दीजिए, किससे रिप्लेस करेंगे, P naught A X A plus P naught B X B. ये आपके आ गया Raoult का लॉ।
अब यहाँ पर क्या है कि अगर मान लीजिए कि एक कंपोनेंट वॉलेटाइल नहीं होता, नॉन वॉलेटाइल होता, तो वहाँ पर उसके प्रेशर की जो वैल्यू है वो क्या हो जाती, जीरो हो जाती। तो ओवरऑल जो प्रेशर है वो क्या आता, कम आता। मान लीजिए ओवरऑल प्रेशर अगर मैंने कहा कि ये वॉलेटाइल नहीं है तो केवल ये कंपोनेंट बचता और इसका भी प्रेशर क्या आता, कम आता, तो ओवरऑल प्रेशर क्या हो जाता, डिक्रीज हो जाता। तो ये हमने क्या बात करी कि जब आप दो कंपोनेंट मिला रहे हो तो वहाँ पर Raoult's Law क्या कर रहा है कि एक कंपोनेंट का जो पार्शियल प्रेशर है वो किसके बराबर आएगा, उसके प्योर प्रेशर के बराबर और उसके मोल फ्रैक्शन के बराबर। अब इसको मान लीजिए अगर हम एक ग्राफ से समझे कि हम ए और बी को मिक्स कर रहे हैं, अभी तो हमने क्या करा कि भाई दोनों को ले लिया, अब यहाँ पर मोल फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग हम बात करें, एक ग्राफ से समझते हैं। ये मैंने कहा कंपोनेंट ए की बात हो रही है और ये मैंने कहा कंपोनेंट बी की बात हो रही है, ठीक है, या इसको आप कैसे भी कह सकते हैं। मैंने कहा X A equals to one, इसका मतलब यहाँ पर ये जो कंडीशन है ये प्योर फॉर्म है किसकी, ए की, और यहाँ पर मैंने कहा X B equals to one, ये किसकी प्योर फॉर्म है, बी की। तो अगर एक्स बी वन होगा तो एक्स ए जो है वो जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर बी जीरो होगा तो एक्स सॉरी ए वन होगा तो बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने कहा कि ये पार्शियल प्रेशर प्योर फॉर्म में प्रेशर है किसका, ए का, पी नॉट ए, और ये मैंने कहा प्योर फॉर्म में प्रेशर है किसका, बी का, पी नॉट बी। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि दो लिक्विड है तो दोनों का प्योर फॉर्म में बराबर होगा, लिक्विड के नेचर पे डिपेंड करेगा। तो ए का मैंने कहा कम है थोड़ा सा, प्योर फॉर्म में बी का ज्यादा है। अब यहाँ पर ओवरऑल ग्राफ कैसे आता है, तो ओवरऑल ग्राफ कैसे आएगा, एक तो ग्राफ ये आ रहा है, एक ग्राफ ये आ रहा है। अब ये ग्राफ किसका है, ये ग्राफ किसका है कि ये जो लाइन मैंने बनाई है डॉटेड लाइन, ये बता रही है किसको, पी ए को। किसको बता रही है, पी ए को। और ये जो लाइन है ये किसको बता रही है, पी बी को। अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जब ये यहाँ पर था इस कंडीशन में तो पी ए की वैल्यू क्या थी, जीरो थी। क्यों? क्योंकि एक्स ए जीरो हो गया। अब एक्स ए जीरो है तो उससे पी ए क्यों जीरो होगा, क्योंकि ये फॉर्मूला यहाँ से हम लेंगे, पी ए वाला, ये वाला यहाँ से ले लेते हैं। पी ए बराबर क्या है, P not A X A, ये हमने ले लिया फॉर्मूला। तो अगर एक्स ए जीरो हो गया तो पी ए भी क्या हो जाएगा, जीरो। और अगर एक्स ए की वैल्यू वन हो गई तो पी ए क्या हो जाएगा, पी नॉट ए के बराबर हो जाएगा। सिमिलरली पी बी किसके बराबर है, P not B X B, ये आपके फॉर्मूला आ गया। और अब जब आप इन दोनों लाइन को मिलाएँगे ये टोटल प्रेशर आ जाएगा जो कि P A plus P B के बराबर है। तो ये जो ग्राफ है ये आपको क्या बता रहा है कि आपने क्या करा, एक सॉल्वेंट, एक मान लीजिए लिक्विड कंपोनेंट लिया, शुरू में वो क्या है हंड्रेड परसेंट प्योर है, तो उसमें जब आप दूसरा कंपोनेंट ऐड करेंगे तो वो जो कंपोनेंट है क्योंकि उसका मोल फ्रैक्शन धीरे धीरे क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो उसका पार्शियल प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यहाँ पर जब ए प्योर था तो उसका पार्शियल प्रेशर यहाँ पर था, प्योर पी नॉट ए के बराबर, लेकिन जैसे जैसे उसका कंपोनेंट कम हो रहा है वैसे वैसे जो पी ए का पार्शियल प्रेशर है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और बी का पार्शियल प्रेशर बढ़ रहा है। तो ये ग्राफ आपको बता रहा है पी ए कैसे चेंज हो रहा है और पी बी कैसे चेंज हो रहा है। तो एक्सपेरिमेंटली आप इसको चेक कर सकते हो। तो ये आपके क्या आ गया, Raoult's Law. लेकिन एक चीज इंपॉर्टेंट आपको क्या ध्यान रखनी है, ध्यान ये रखनी है कि ये फॉर्मूला हमेशा फॉलो हो ऐसा जरूरी नहीं है। ये फॉर्मूला कौन फॉलो करेगा, जो आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन को फॉलो करेगा। तो अगर आइडियल सॉल्यूशन है तो ही Raoult's Law फॉलो होगा, अगर आइडियल सॉल्यूशन नहीं है तो Raoult's Law फॉलो नहीं होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर P A equals to P naught A X A आ रहा है तो, तो Raoult's Law को फॉलो कर रहा है। लेकिन अगर मान लीजिए कि P A is not equals to P naught A X A, इसका मतलब ये आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा। तो उस केस में क्या है, दो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि पी ए जो है वो ज्यादा आ जाए किससे, P naught A X A से, या दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि पी ए जो है वो क्या आ जाए, कम आ जाए किससे, P naught A X A से। तो ये दो कंडीशन है किसकी, डेविएशन की। हम इसको क्या कहेंगे, डेविएशन। तो Raoult's Law फॉलो कर रहा है मतलब आइडियल सॉल्यूशन, और Raoult's Law फॉलो नहीं कर रहा मतलब वो क्या है, ideal solution follow, ideal solution की कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा। फिर Raoult's Law में हम कहते हैं डेविएशन की बात, किसकी बात करते हैं, डेविएशन की। और डेविएशन दो तरह के पॉसिबल है, या तो पी ए ज्यादा आ जाए किससे, पी नॉट ए एक्स ए से, और या पी ए कम आ जाए किससे, P naught A X A से। तो इन दो डेविएशन को कहते हैं हम पॉजिटिव एंड नेगेटिव डेविएशन। अब यहाँ पर हम कंपेरेटिव स्टडी पढ़ेंगे किसकी, ideal and non ideal solution की। और नॉन आइडियल में भी खास करके positive deviation from Raoult law and negative deviation from Raoult law. तो देखिए इसको अगर हम चार्ट को देखें अच्छे से तो ideal solution, non ideal solution, non ideal solution को हमने फिर सब क्लासीफाई करा है positive deviation from Raoult law, R L का मतलब Raoult Law है, negative deviation from Raoult law. ठीक है, अब कंपेयर कर रहे हैं तीनों को। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, ओबे Raoult Law. जैसे हमने पढ़ा कि आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन क्या है कि Raoult Law का फॉलो करना चाहिए, तो हमने क्या कहा, ओबे Raoult Law. अब ये तो आइडियल सॉल्यूशन की बात हो गई। अब नॉन आइडियल की बात करें तो Raoult Law को फॉलो नहीं करेगा। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, do not follow या do not obey Raoult law. यहाँ पर भी सेम लिखा हुआ है, do not obey Raoult law, क्योंकि पॉजिटिव डेविएशन कहें चाहे नेगेटिव डेविएशन कहें, डेविएशन है किससे, Raoult Law से। और Raoult Law में डेविएशन होगा मतलब वो किसकी कंडीशन है, नॉन आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन है। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों ही जो है पॉजिटिव नेगेटिव Raoult Law को फॉलो नहीं कर रहे। अब यहाँ पर हम बात करें पहला पॉइंट, सेकंड पॉइंट बात करें, डेल एच मिक्स जीरो होना चाहिए, किसकी कंडीशन है, आइडियल की। फिर मैंने आपसे क्या कहा था, डेल एच मिक्स अगर जीरो नहीं होगा तो नॉन आइडियल हो जाएगा। अब वो डेल एच मिक्स जीरो नहीं है तो या तो जीरो से कम होगा या जीरो से ज्यादा होगा। तो यहाँ पर आपके जो है डेल एच मिक्स जो है वो जीरो से ज्यादा है और यहाँ पर डेल एच मिक्स जो है वो जीरो से कम है। इसका मतलब क्या हुआ, पॉजिटिव डेविएशन अगर है तो डेल एच मिक्स क्या होगा, जीरो से ज्यादा होगा, और नेगेटिव डेविएशन है तो डेल एच मिक्स क्या होगा, जीरो से कम होगा। तो यहाँ पर जब डेल एच मिक्स जीरो से ज्यादा है तो डेल एच जो होता है उसको अगर वो पॉजिटिव होता है तो उसको एंडोथर्मिक कहते हैं। तो यहाँ पर आपके टर्म क्या लिखी हुई है, एंडोथर्मिक डिसोल्यूशन, ठीक है। अब कोई रिएक्शन तो यहाँ हम कह नहीं रहे, हम क्या कर रहे हैं, सॉल्यूशन बना रहे हैं। तो यहाँ पर टर्म क्या आ रही है, एंडोथर्मिक डिसोल्यूशन, किसके लिए, पॉजिटिव डेविएशन के लिए। और अगर डेल एच मिक्स जो है वो जीरो से कम है, ठीक है, डेल एच मिक्स जीरो से कम मतलब नेगेटिव है, तो यह है एक्सोथर्मिक डिसोल्यूशन। इसका मतलब जब सॉल्यूशन आपने बनाया तो डेल एच मिक्स जो है वो जीरो से ज्यादा है, मतलब चेंज आया हीट में और वो भी आया पॉजिटिव चेंज। पॉजिटिव चेंज मतलब एंडोथर्मिक, ठीक है, हीट एब्जॉर्ब करी तो ओवरऑल हीट बढ़ गई। वहां पर आपके ओवरऑल हीट जो है डेल एच मिक्स क्या आ रहा है, नेगेटिव, मतलब वो क्या है, एक्सोथर्मिक, मतलब सॉल्यूशन की हीट कम हो गई तो हीट क्या है, बाहर निकल गई, वो क्या आ जाएगा, एक्सोथर्मिक, ठीक है। तो ये एंडोथर्मिक और वो एक्सोथर्मिक। एंडोथर्मिक का मतलब सॉल्यूशन बनाते वक्त उसने बाहर से हीट ले ली तो सिस्टम की हीट क्या हो गई, बढ़ गई। और एक्सोथर्मिक का मतलब सॉल्यूशन बनाते वक्त उसकी हीट जो है वो डेल एच मिक्स क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, नेगेटिव मतलब सॉल्यूशन की हीट जो है वो निकल गई बाहर, तो सॉल्यूशन की हीट कहाँ निकल गई, बाहर निकल गई, एक्सोथर्मिक डिसोल्यूशन। हालांकि कोई पूछ नहीं रहा, समझने के लिए बता रहे हैं। उसके बाद del V mix zero, positive deviation में डेल we mix क्या आ रहा है, ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, और यहाँ पर डेल we mix क्या आ रहा है, लेस देन जीरो आ रहा है। इसके बाद मेन जो पॉइंट है जिसकी बेस पे हमने पॉजिटिव नेगेटिव डेविएशन किया है वो आ रहा है ये Raoult's Law. Raoult Law क्या था, टोटल प्रेशर क्या है, P equals to P A plus P B, और पी ए क्या है, P naught A X A, P, P B क्या है, P naught B X B. तो हमने क्या करा फॉर्मूले में, P equals to P naught A X A plus P naught B X B, ये लिख दिया। देखिए ओवरऑल प्रेशर का फॉर्मूला तो यही आएगा, चाहे वो Raoult's Law को फॉलो करे या ना करे, लेकिन उसके बाद क्या है, उसके बाद आप ये तब लिख सकते हो जब वो Raoult's Law को फॉलो कर रहा है। अगर Raoult's Law को फॉलो नहीं कर रहा तो आप ये नहीं लिख सकते, फिर आपको यही लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर पॉजिटिव डेविएशन है तो हमने क्या कहा, पी ए जो है वो P naught A X A के बराबर नहीं है। अब पी ए क्या है, वो ग्रेटर देन है किससे, P naught A X A से। पी बी जो है वो भी क्या है, ग्रेटर देन है P naught B X B से, मतलब Raoult's Law को फॉलो नहीं कर रहे। और पॉजिटिव डेविएशन का मतलब इक्वल टू ना होके अब क्या आ गया, ग्रेटर देन आ गया पी ए, किससे, P naught A X A से, पी बी आ गया किससे, P naught B X B से। अब ये क्यों हुआ ऐसा वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे कंसेप्चुअली। तो अब जो टोटल प्रेशर मैंने आपको बताया P A plus P B, ये तो फॉर्मूला ये रहेगा, लेकिन अब जो टोटल प्रेशर है वो इसके बराबर नहीं है, P naught A X A plus P naught B X C के बराबर नहीं है। अब ये ग्रेटर देन है किससे, P naught A X A plus P naught B X B से। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप देखोगे पी ए जो है वो लेस देन है किससे, P naught A X A से, और पी बी जो है वो लेस देन है किससे, P naught B X B से। और ओवरऑल जो प्रेशर है वो तो आपकी P A plus P B रहेगा, लेकिन वो किससे, वो ये जो फॉर्मूला है ये किससे कम आ रहा है, P naught A X A plus P naught B X B से। तो जो टोटल प्रेशर है P A plus P B वो लेस देन आ रहा है किससे, P naught A X A plus P naught B X B से।
इसके बाद अगर हम बात करें इंटरेक्शन की, तो ये बेसिकली रीजन है डेविएशन का। जो आपके डेविएशन आएगा या नहीं आएगा वो आपके इंटरेक्शन पे डिपेंड कर रहा है। किस कौन से इंटरेक्शन पे? मैंने कहा एक आपके सॉल्यूशन है ए, तो वहाँ जो आपके मॉलिक्यूल्स हैं वो ए वाले मॉलिक्यूल हैं, और दूसरा आपके सॉल्वेंट है, जो भी आप कहो सॉल्वेंट कह लो या लिक्विड कह लो या कंपोनेंट कह लो, दूसरा कंपोनेंट है बी, उसके आपके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो है बी। तो पहले जब वो सॉल्व जो आपके कंपोनेंट ए है वो प्योर फॉर्म में था, तो इंटरेक्शन क्या था, ए और ए का, मतलब ए मॉलिक्यूल ए मॉलिक्यूल से घिरा हुआ था, तो ए और ए का इंटरेक्शन चल रहा है। दूसरा कंपोनेंट है बी, तो वहाँ पर इंटरेक्शन किसका चल रहा है, बी वाले मॉलिक्यूल का बी वाले मॉलिक्यूल से। अब आपने जब सॉल्यूशन बनाया तो आपने कर दिया मिक्स। अब वहाँ पर ओवरऑल पॉसिबिलिटी तीन तरह की पॉसिबल है, हालाँकि हम एक ही की बात करेंगे। तीन पॉसिबिलिटी क्या है कि अब उसमें ए और बी दोनों मॉलिक्यूल हैं, तो अब ए और ए का इंटरेक्शन भी हो सकता है, बी और बी का भी हो सकता है, और ए और बी का भी हो सकता है। तो बेसिकली हम कौन से इंटरेक्शन को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, ए और बी को, ठीक है, क्योंकि सेपरेटली तो था ही। अब यहाँ पर ए और बी जो इंटरेक्शन है उसकी नेचर कैसी है या स्ट्रेंथ कैसी है कंपेरेटिवली ए ए और बी बी के, उस पर डिपेंड करेगा कि आपके रिजल्ट क्या आएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या दे रखा है, ए ए मतलब ए मॉलिक्यूल का ए मॉलिक्यूल से इंटरेक्शन, बी बी और A B, interaction should be same. इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपके प्योर फॉर्म में ए और ए थे उनका इंटरेक्शन, या आप कह सकते हो अट्रैक्शन फोर्स, बी जब थे के, केवल तो बी और बी का इंटरेक्शन मतलब उनका इंटरेक्शन फोर्स, और जब ए और बी मिक्स हो गए और ए और बी का जो अट्रैक्शन फोर्स है वो सेम आना चाहिए ए ए और बी बी के। इसका मतलब जो ए बी का जो इंटरेक्शन फोर्स है वो ए ए और बी बी के क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो अगर सेम आ रहा है तो, तो वो आइडियल कंडीशन के कैटेगरी में आ जाएगा, और अगर सेम नहीं आ रहा, कम या ज्यादा आ रहा है, तो फिर वो जाएगा डेविएशन में। अब देखिए कंडीशन देखते हैं किसकी, पॉजिटिव डेविएशन की। अब ये क्या कह रहा है, A B attractive force should be weaker than. अब देखिए यहाँ पर एक चीज आप देखेंगे कि हमने पॉजिटिव डेविएशन की बात करी, किसकी बात करी, पॉजिटिव डेविएशन की। तो पॉजिटिव डेविएशन में हमने देखा कि del V del H mix जो है वो जीरो से ज्यादा मतलब एक तरह से पॉजिटिव है, डेल we mix जो है वो जीरो से ज्यादा मतलब एक तरह से पॉजिटिव है, और पी ए जो हमने यहाँ पर इक्वल टू कहा था वो भी ग्रेटर देन आ रहा है इस फॉर्मूले से, तो यहाँ पर ये वीकर देन आ गया। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये वीकर देन आ रहा है तभी बाकी चीजें पॉजिटिव आ रही है। कैसे, इसको आप ऐसे समझिए कि आपके जो वेपर प्रेशर है वो एक्चुअल में है क्या, कि जो लिक्विड है वो जितनी ज्यादा वेपर बनाएगा उतना ही वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। अब लिक्विड ज्यादा वेपर कब बनाएगा, अब आप इसको ऐसे समझो कि ये लिक्विड के मॉलिक्यूल्स हैं, अगर इनमें अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होगा तो वेपर आसानी से बन जाएगी क्या? वेपर आसानी से नहीं बनेगी। इसका मतलब अगर अट्रैक्शन फोर्स स्ट्रांग होगा तो वेपर कम बनेगी और अट्रैक्शन फोर्स वीक होगा तो वेपर ज़्यादा बनेगी। अब ये बेसिकली लॉजिक है। तो अगर मैं कह रहा हूँ पॉजिटिव डेविएशन है, इसका मतलब अगर मैं कह रहा हूँ कि प्रेशर जो है एक्सपेक्टेड से ज़्यादा आ रहा है, मतलब Raoult's Law का एक्सपेक्टेशन तो क्या था कि पीए जो है वो पी not A x के बराबर आना चाहिए, लेकिन अगर एक्सपेक्टेड से ज़्यादा आ रहा है तो ज़्यादा कब आएगा, जब अट्रैक्शन फोर्स क्या हो जाए, कम हो जाए। तो यहाँ पर हमने क्या कहा, A B attractive force should be weaker than A A and B B attractive force. तो हमने क्या कहा कि जब केवल ए था और केवल बी थे तो उनकी अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा थी आपस में, और जब हमने उन दोनों को मिक्स कर दिया तो उनकी अट्रैक्शन फोर्स हो गई कम। अट्रैक्शन फोर्स कम हो गई तो बॉन्डिंग कम हो गई, बॉन्डिंग कम हो गई मतलब अब वो आसानी से क्या करेंगे, वेपर बनाएँगे, और आसानी से वेपर बनाएँगे मतलब वेपर प्रेशर क्या आएगा, ज़्यादा आएगा। वेपर प्रेशर क्या आएगा, ज़्यादा आएगा, पॉजिटिव डेविएशन आएगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब सिमिलरली यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर अगर हम मैं देख रहा हूँ कि वेपर प्रेशर कम हो रहा है, वेपर प्रेशर कब कब होगा, जब बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी। तो हमने क्या कहा, A B attractive force should be greater, क्या होनी चाहिए, should be greater than A A and B B attractive force. ये आपके कंसेप्चुअल पॉइंट है, बाकी सारे आपको याद करने हैं। ठीक है, क्लियर हो जाएगा। उसके बाद escaping, escaping tendency of A and B remain same. भाई ए और बी जो है वो यहाँ पर अगर हम बात करें आइडियल सॉल्यूशन की तो इनकी एस्केपिंग टेंडेंसी क्या है, सेम रहेगी। अब मैंने आपको क्या बताया, बताया था कि जो वेपर प्रेशर एक तरह से एस्केप टेंडेंसी का मेजर है, जितनी एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा है वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। तो यहाँ पर क्योंकि जो अट्रैक्शन फोर्स है वो सेम ही रह रही है तो एस्केपिंग टेंडेंसी भी सेम रहेगी, उसमें कोई फर्क नहीं आएगा। अब यहाँ पर अट्रैक्टिव फोर्स क्या हो गई, वीक हो गई। अब अट्रैक्शन कम हो गया तो एस्केपिंग टेंडेंसी बढ़ेगी या कम होगी, नो डाउट बढ़नी चाहिए। तो यहाँ क्या आ रहा है, escaping tendency of A and B increases. क्यों? क्योंकि अब ए और बी में जो अट्रैक्शन फोर्स है वो इतना ज्यादा नहीं है। और यहाँ पर अगर हम बात करें अट्रैक्शन फोर्स बढ़ गया तो एस्केपिंग टेंडेंसी क्या हो जाएगी, कम। Escaping tendency of A and B decreases. तो ये बेसिकली जो आपके, आप कह सकते हो जो कंपैरिजन है किसका, आइडियल और नॉन आइडियल का, और नॉन आइडियल में भी पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन का कंप्लीट है। अब देखिए ये जो हमने अभी तक पढ़ा इसमें एक क्वेश्चन तो ये बनता है कि भाई आइडियल की कंडीशन क्या है और नॉन आइडियल की कंडीशन क्या है। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो बनता है एग्जाम्पल पर। आइडियल सॉल्यूशन का तो हमने ग्राफ समझ लिया था कि जब हम दो कंपोनेंट को मिक्स करके सॉल्यूशन बनाएँगे, लेकिन जब हम डेविएशन को देखते हैं तो ग्राफ कैसा आएगा। तो देखिए आइडियल को जो हमने कैसे रिप्रेजेंट करा था कि ये जो आपके है पी नॉट ए, तो ये जो लाइन है ये वाली, ये आपके किसको बता रही है कि भाई ये ए का जो प्रेशर है उसको बता रही है, पी ए को बता रही है। ये वाली लाइन किसको बता रही है, पी ए को। और ये वाली लाइन जो थी वो किसको बता रही थी, पी बी को। और हमने कहा था कि जो पी ए है वो किसके बराबर आ रहा है, P naught A X A के बराबर, और पी बी किसके बराबर आ रहा है, P naught B X B के बराबर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये स्ट्रेट लाइन आ रही है बिल्कुल, और ये टोटल प्रेशर की लाइन स्ट्रेट लाइन आई थी जिसको हमने कहा था P P A plus P B.
लेकिन जब हम डेविएशन की बात कर रहे हैं तो डेविएशन में हम क्या देख रहे हैं कि दो तरह के डेविएशन है, पॉजिटिव और नेगेटिव। पॉजिटिव डेविएशन नाम ही इसलिए पड़ा कि जो प्रेशर जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे ज़्यादा आ रहा है। तो ये जो डॉटेड लाइन है तीनों, ये आपके आइडियल कंडीशन को बता रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आइडियल कंडीशन को बता रही है कि ये पी not a है, लेकिन एक्चुअल में फिर ये आ रहा है। ये जो लाइन है ये एक्चुअल में बता रही है पी ए को, जो कि किसके बराबर है, ग्रेटर देन है P naught A X A से। और ये वाली लाइन बता रही है पी बी को, जो कि ग्रेटर देन है किससे, P naught B X B से। तो यहाँ पर ये जो लाइन आ रही है, ये जो डॉटेड लाइन है इससे ऊपर आएगी, ये वाली, ये वाली और टोटल सॉल्यूशन वाली। नेगेटिव डेविएशन में क्या होगा कि जो आपकी आइडियल कंडीशन है उससे प्रेशर कम आएगा, तो पी ए का जो प्रेशर आ रहा है वो P naught A X A से कम आ रहा है। ऐसे ही आपके ये आपके हो गया पी ए का और ये हो गया पी बी का। तो पी बी का जो आ रहा है वो भी किससे कम आ रहा है, P naught B X B से, और ये टोटल प्रेशर है ये भी कम आ रहा है। तो ये डायग्रामेटिकली हमने देख लिया। ये वाली जो एक्सिस है ये वेपर प्रेशर को बता रही है, और ये वाली जो एक्सिस है मोल कंसेप्ट को, वो मोल आपके फ्रैक्शन को बता रही है, ए का हो चाहे बी का हो। यहाँ पर ए का एक है, बी का जीरो है। मैंने आपको बताया था कि टोटल मोल फ्रैक्शन जो आता है, जितने भी कंपोनेंट है उनको ऐड कर लीजिए, एक आएगा। तो यहाँ पर ये एक है और ये जीरो है, जैसे जैसे यहाँ गए ये जीरो हो गया, ये एक हो गया। अब यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एग्जाम्पल। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जो हमने पॉइंट्स पढ़े, हालाँकि इस पर कभी कोई क्वेश्चन आया नहीं है, थ्योरेटिकल पे नहीं आया, कंडीशन पूछता है आइडियल सॉल्यूशन की और एग्जाम्पल पूछता है, बाकी नहीं आया। लेकिन आ सकता है। कैसे आ सकता है कि आजकल जो है एप्लीकेशन पार्ट पे काफी क्वेश्चन बन रहे हैं। तो देखिए जब एप्लीकेशन पार्ट पे क्वेश्चन बनते हैं तो कोई ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल कहीं से क्वेश्चन आ जाएगा। होता क्या है कि जो आपने थ्योरेटिकल कंसेप्ट पढ़े हैं उसी को नया क्वेश्चन में फ्रेम कर दिया, उसको हम एप्लीकेशन कह देते हैं। अगर रटे रटा या जो फिक्स पैटर्न पे क्वेश्चन आता है वैसा आता है तो आपने पढ़ रखा है। अब जैसे मान लीजिए अभी हमने जितने थ्योरेटिकल पॉइंट्स पढ़े हैं उन्हीं में से किसी एक पॉइंट को वो फ्रेम कर दे असर्शन में और रीजनिंग में दे दे, तो असर्शन रीजनिंग क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि भाई इंटरेक्शन जो है वो कम है ज़्यादा है, प्रेशर बढ़ गया कम हो गया, तो वहाँ पर वो पूछ सकता है या थ्योरेटिकल स्टेटमेंट दे सकता है कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत है। तो आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, आपको कैसे याद रखना है कि आइडियल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल कौन से हैं, फिर नॉन आइडियल में पॉजिटिव के कौन से और नेगेटिव के कौन से, तो ये आपको याद करना है, ठीक है, इसका और कोई इलाज नहीं है। तो एक एक करके देख लेते हैं। आइडियल सॉल्यूशन में सबसे पहले है डाइल्यूट सॉल्यूशंस। जितने भी डाइल्यूट सॉल्यूशन है उनको हम आइडियल सॉल्यूशन की कैटेगरी में मानते हैं। तो डाइल्यूट सॉल्यूशन किसमें आ जाएगा, आइडियल सॉल्यूशन में एग्जाम में पूछ रखा है। उसके अलावा बेंजीन प्लस टोलिन, ये भी एग्जाम में पूछ रखा है। तो ये जो स्टार्टिंग के दो हैं ये तो एग्जाम में ऑलरेडी पूछ रखे हैं, ठीक है। उसके अलावा भी पूछ सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। एन हेक्सेन एन हेप्टेन, देखिए यहाँ पर ये आपको मिलते जुलते लगेंगे बिल्कुल। आइडियल में जितने एग्जाम्पल देखेंगे बिल्कुल मिलते जुलते हैं, थोड़ा सा डिफरेंस होगा, तो बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है याद करना। बेंजीन प्लस टोलिन, बेंजीन आप जानते हो बेंजीन क्या होती है, टोलिन में एक सी एस थ्री लग गया बेंजीन पे।
एन हेक्सेन और एन हेप्टेन दोनों हाइड्रोकार्बन है, एल्केन से एक कार्बन का फर्क है। क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन, बेंजीन पे एक में क्लोरीन लगा रखा है, एक में ब्रोमीन लगा रखा है। Ethyl bromide, ethyl iodide, ethyl मतलब सी टू एच फाइव है, एक में बी आर है, एक में आई है। N butyl chloride, N butyl bromide, मतलब एक में क्लोरीन है, एक में ब्रोमीन है। तो आपने बेसिकली डिफरेंस क्या देखा, या तो एक कार्बन ज्यादा कर दिया, इधर एक कार्बन ज्यादा कर दिया, यहाँ पर क्लोरीन की जगह ब्रोमीन लगा दिया, ब्रोमीन की जगह आयोडाइड लगा दिया, क्लोराइड की जगह ब्रोमाइड लगा दिया। तो ये आपके किसके हैं, आइडियल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल है। ये दो पूछ रखे हैं। इसके बाद बात आती है नॉन आइडियल में पॉजिटिव डेविएशन की। पॉजिटिव डेविएशन में पहला है एसीटोन प्लस इथेनॉल, एग्जाम में पूछ रखा है। एग्जाम में क्या पूछ रखा है, एसीटोन प्लस इथेनॉल। बात समझ में आ रही है? एग्जाम्पल क्या है, एसीटोन प्लस इथेनॉल। अब क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि एसीटोन और इथेनॉल क्या है, तो ये तो डायरेक्ट बन गया कि भाई क्या है, आइडियल है कि नॉन आइडियल है, तो आप कहेंगे नॉन आइडियल है। उसमें फिर क्या है, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, तो आप कहेंगे पॉजिटिव है। ये तो डायरेक्ट हो गया कि पूछ लिया कि क्या है। अब वो अगर लिख के दे दे कि भाई एसीटोन और इथेनॉल जो है पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं, क्यों, रीजन में फिर वो क्या दे दे, इंटरेक्शन दे दे कि भाई इन दोनों का इंटरेक्शन आपस में कितना है, कम है, ज़्यादा है, उस टाइप से दे दे। तो ये आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है एसीटोन प्लस कार्बन डाइसल्फाइड, ये भी एग्जाम में पूछ रखा है। देखिए ये आपको एग्जाम्पल याद करना है। और होता क्या है कि जब आप याद करते हैं, जैसे मैंने आज याद करा, मैंने दस याद करा एग्जाम्पल, अब तीनों को मिला दें तो देखिए आठ नौ और छः लगभग लगभग देखिए आठ और छः चौदह, चौदह ट्वेंटी थ्री दे रखे हैं। अब ट्वेंटी थ्री मैं आज याद करूंगा तो मैंने याद कर लिया ट्वेंटी थ्री, अब कल जरूरत है ना ट्वेंटी थ्री के ट्वेंटी थ्री याद हो, बीस रह जाएंगे याद, परसों और कम हो जाएंगे। तो ऐसी चीज़ें जो हैं एग्जाम से पहले आपको रिवाइज करके जानी ही जानी है। जैसे मान लीजिए आज एग्जाम है तो सुबह मुझे पढ़नी है कि भाई ये एग्जाम्पल कौन कौन से थे, क्योंकि इसमें कोई कंसेप्ट तो लग नहीं रहा, कंसेप्ट तो लग रहा है लेकिन एग्जाम्पल फिर इतने आप कंसेप्ट लगा के एग्जाम्पल नहीं याद रख सकते, आपको याद करने ही पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट दे रखा water methanol, water ethanol, carbon tetrachloride और टोलिन, कार्बन टेट्राक्लोराइड और chloroform, acetone benzene, carbon tetrachloride methanol, cyclohexane और इथेनॉल। अब क्योंकि पॉजिटिव डेविएशन है तो एक कंसेप्ट तो हमने पढ़ लिया, क्या पढ़ लिया कि दोनों के आपस में जो इंटरेक्शन फोर्स लगेगा, अब क्योंकि आपके प्रेशर बढ़ रहा है तो जो आपस में इंटरेक्शन है वो वीक हो रहा है, क्या हो रहा है, वीक हो रहा है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल जो हैं ये आपको ध्यान रखने हैं, एग्जाम में पूछते हैं। नेगेटिव डेविएशन की बात करें तो नेगेटिव डेविएशन में अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा था, ठीक है। एसीटोन प्लस क्लोरोफॉर्म ये एग्जाम में पूछ रखा है, एसीटोन और क्लोरोफॉर्म एग्जाम में क्या है पूछ रखा है। उसके अलावा एग्जाम्पल क्या है, acetone aniline, methanol acetic acid, Water H N O three, chloroform diethyl ether, water H C L, acetic acid pyridine, chloroform benzene. ये आपको एग्जाम्पल याद रखने हैं। तो ये हमने पढ़ा आइडियल सॉल्यूशन क्या है उसके एग्जाम्पल, नॉन आइडियल सॉल्यूशन में पॉजिटिव डेविएशन क्या है उसके एग्जाम्पल, नेगेटिव डेविएशन क्या है उसके एग्जाम्पल। क्वेश्चन इसमें से आसानी से बन जाता है। Solubility of gases in liquids, liquid में हम गैस की सॉल्युबिलिटी की बात कर रहे हैं, तो वह कौन-कौन से फैक्टर हैं, कारक हैं जिन पर सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस डिपेंड करती है। देखिए यहाँ पर चार फैक्टर दे रखे हैं। पहला फैक्टर है नेचर ऑफ गैस, कौन सी गैस को आप सॉल्युबल करना चाहते हैं या डिसॉल्व करना चाहते हैं, उसकी नेचर पर डिपेंड करता है। दूसरा नेचर ऑफ सॉल्वेंट, कौन से लिक्विड में कौन से सॉल्वेंट में आप गैस को डिसॉल्व करना चाहते हैं, गैस को सॉल्युबल करना चाहते हैं, उस पर डिपेंड करता है। मतलब दो तो मेन फैक्टर वैसे ही हो गए, कौन सी गैस आप डिसॉल्व कर रहे हो और किसमें डिसॉल्व कर रहे हो, मतलब कौन सा सॉल्वेंट है। थर्ड है टेम्परेचर, इंपॉर्टेंट है, टेम्परेचर का रोल होता है सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस में। फोर्थ है प्रेशर। तो ये चार फैक्टर हैं जिन पर सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस डिपेंड करती है, nature of gas, nature of solvent, temperature and pressure. देखिए हमने बात करी थी आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन की। आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन में हमने थर्ड पॉइंट पढ़ा था कि Raoult's Law और हेनरी लॉ को फॉलो करना चाहिए। देखिए बेसिकली तो मैक्सिमम केस में Raoult's Law ही मेंशन होता है, हेनरी लॉ मेंशन नहीं होता, लेकिन अगर हम डिटेल में जाएं तो हेनरी लॉ भी मेंशन होता है, एक आध क्वेश्चन में स्टेटमेंट में हेनरी लॉ भी डाल देते हैं, तो आपको ध्यान होना चाहिए। अब देखिए Raoult's Law की कंडीशन अलग थी, वहां पर हमने क्या कहा कि भाई दो लिक्विड है उनको हमने मिक्स कर दिया, उनके वेपर प्रेशर की बात करी। अब यहाँ केस अलग है, हम यहाँ क्या कर रहे हैं, लिक्विड में गैस को डिसॉल्व कर रहे हैं, डिफरेंट केस है। अब हेनरी लॉ है किसके बारे में, ये जो आपने चार फैक्टर पढ़े उसमें से जो चौथा फैक्टर है हेनरी लॉ, उसके बारे में, किसके बारे में, प्रेशर वाले फैक्टर के बारे में। तो यहाँ पर क्या दे रखा है फैक्टर, हेनरी लॉ की अगर हम बात करें तो फैक्टर ये दे रखा है कि जब आपने एक लिक्विड फिक्स कर लिया कि भाई ये लिक्विड है, गैस आपने फिक्स कर ली कि भाई ये गैस है, अब हम इन दोनों को वेरी नहीं कर रहे, लिक्विड फिक्स है, गैस फिक्स है, टेम्परेचर भी आपने फिक्स कर दिया, मतलब एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। तो तीन फैक्टर आपने फिक्स कर दिए, मतलब तीन फैक्टर चेंज नहीं हो रहे। क्या चेंज नहीं हो रहा, गैस आपने फिक्स कर दी, कोई पर्टिकुलर गैस ले ली, लिक्विड आपने फिक्स कर दिया मतलब सॉल्वेंट फिक्स कर दिया, और टेम्परेचर आपने फिक्स कर दिया मतलब कांस्टेंट कर दिया। अब आप चेंज क्या कर रहे हो, प्रेशर। तो सीधा सीधा सा अगर आपसे कोई पूछे कि भाई आप गैस का प्रेशर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस जो है वो बढ़ेगी या कम होगी, तो नो डाउट हमारे दिमाग में एक ही चीज आएगी, भाई जितना प्रेशर गैस का ज्यादा होगा, प्रेशर गैस क्या होगी, व्हाट जो भी आपके सॉल्वेंट है उसमें क्या हो जाएगी, सॉल्युबल हो जाएगी, मतलब उसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी नो डाउट। तो यही दे रखा है M is proportional to P।
अब P क्या है, प्रेशर है, M क्या है, यहाँ मैंने मेंशन कर रखा है mass of the gas dissolved per unit volume. देखिए ये हमेशा जब आपके इस टाइप से लिखा होता है पर यूनिट वॉल्यूम, ये एक्चुअल में होता क्या है, अगर मैं केवल मास लिख देता तो वहाँ पर ये होता है कि भाई आपने लिक्विड की अमाउंट कितनी ले रखी है, एक एक लीटर ले रखा है, एक दस लीटर ले रखा है, आप कंपेयर कैसे करोगे। यहाँ पर पर यूनिट वॉल्यूम लिखा हुआ है, तो हमने क्या कहा, एम क्या है, mass of the gas dissolved per unit volume of the liquid, कि एक यूनिट वॉल्यूम लिक्विड है उसमें कितनी गैस डिसॉल्व हुई है उसका मास कितना है, ठीक है। तो हमने क्या कहा, M is proportional to P, मतलब जो गैस का मास डिसॉल्व होगा पर यूनिट वॉल्यूम वो किसके प्रोपोर्शनल है, पी मतलब प्रेशर के प्रोपोर्शनल है। प्रोपोर्शनल आप हटाओगे तो कांस्टेंट आ जाएगा के, तो एम इक्वल्स टू क्या आ गया, के पी। अब एक्चुअल में ये वाला फॉर्मूला इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो नेक्स्ट फॉर्मूला दे रखा वो इंपॉर्टेंट है। तो अब इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है, अब यहाँ पर एम दे रखा और यहाँ पर इसमें दे रखा मोल फ्रैक्शन। तो देखिए जब आपने क्या करा, एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट ले लिया और एक पर्टिकुलर गैस ले ली, तो वहाँ तो मोल फ्रैक्शन का कोई रोल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि जब एक ही कंपोनेंट है तो उसका मोल फ्रैक्शन एक आएगा और कोई कंपैरिजन भी आप नहीं कर रहे क्योंकि एक ही गैस आपने ली है। लेकिन अगर आप एक से ज़्यादा गैस का मिक्सचर ले रहे हैं, मतलब आपने क्या करा कि जो गैस ली वो मान लीजिए दो गैस ले ली ए और बी, तो वहाँ पर दोनों गैस सॉल्युबल होगी और कितनी होगी क्या होगी उसको कंपेयर करा इसने मोल फ्रैक्शन से। तो एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि जब आप एक ही गैस ले रहे हो तो जो टोटल प्रेशर है वो उस एक गैस के प्रेशर के बराबर है। लेकिन अगर आप दो गैस ले रहे हो ए और बी, तो जो टोटल प्रेशर होगा वो इनके अलग-अलग प्रेशर के बराबर होगा, पी ए और पी बी के। तो वहाँ पर आप क्या होगे, जब टोटल प्रेशर पी ए और पी बी के बराबर है तो पी ए क्या है, पार्शियल प्रेशर ऑफ ए, और पी बी क्या है, पार्शियल प्रेशर ऑफ बी। और एक नॉर्मल थ्योरेटिकल फॉर्मूला है, इसको आप Raoult's Law से कंपेयर मत करना। सिंपल सा अगर आपको कोई कहे कि भाई दो गैस है, इसके इतने मोल है, इसके इतने मोल है, टोटल प्रेशर इतना है, तो बताओ ए का प्रेशर कितना होगा। तो यहाँ पर आपको सिंपल सा थ्योरेटिकल ध्यान रखना है, जब गैसेस का मिक्सचर दे रखा हो, Raoult's Law की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, सिंपल सा आप इसको ध्यान रखना कि अगर आपको कोई पूछे भाई ए का पार्शियल प्रेशर कितना होगा, तो उसका सिंपल सा फॉर्मूला है टोटल प्रेशर इंटू ए का मोल फ्रैक्शन, ठीक है। और बी कितना होगा, टोटल प्रेशर इंटू बी का मोल फ्रैक्शन। ये सिंपल आपके गैसेस के लिए अप्लाई होता है, ठीक है। कई बार न्यूमेरिकल पूछ लेते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, लेकिन आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ कि जो नीचे वाला फॉर्मूला है, जो नीचे की कंडीशन है, वो किस केस की है कि जब आपने टेम्परेचर कांस्टेंट कर दिया और आपने क्या करा, लिक्विड फिक्स कर दिया, मतलब सॉल्वेंट फिक्स कर दिया, लेकिन जो आप गैस ले रहे हो वो एक्चुअल में आप एयर ले रहे हो। अब एयर में जो है एक से ज़्यादा गैस हो सकती है, तो जब आप प्रेशर पड़ेगा उस पर तो वो जो प्रेशर है तो टोटल प्रेशर है। अब टोटल प्रेशर में कौन सी गैस कितनी सॉल्युबल होगी वो उसके पार्शियल प्रेशर पे डिपेंड करेगी। किस पे डिपेंड करेगी? पार्शियल प्रेशर पे। और पार्शियल प्रेशर पे जब डिपेंड करेगी तो वहां पर अब जो हम सॉल्युबिलिटी की बात कर रहे हैं वो हम एम के फॉर्म में ना करके किसके बात कर रहे हैं, मोल फ्रैक्शन के फॉर्म में, ठीक है। जो जिसका मोल फ्रैक्शन ज्यादा होगा इसका मतलब उसकी सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं कि जिसका पार्शियल प्रेशर ज्यादा है उसके सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी, मतलब उसका मोल फ्रैक्शन ज्यादा होगा। तो यहां पर ये क्या कह रहा है, mole fraction of the gas in a solution is proportional to the partial pressure of the gas. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप मिक्सचर ऑफ गैस का प्रेशर लगा रहे हैं तो जिस गैस का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा उस गैस की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी, मतलब उस गैस का जो मोल फ्रैक्शन है वो ज्यादा होगा। क्लियर बात समझ में आ गई? Mole fraction of the gas in a solution is proportional to the partial pressure, मतलब जो आपने ओवरऑल गैस का मिक्सचर लिया है उसमें जिस गैस का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा उसका मोल फ्रैक्शन ज्यादा होगा। बात समझ में आ गई? ये आपके पार्शियल प्रेशर के फॉर्मूले दे दिए मैंने। अब यहां पर मैं क्या कह सकता हूं कि जो पार्शियल प्रेशर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोल फ्रैक्शन के, या मैं ऐसे कह सकता हूं मोल फ्रैक्शन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है पार्शियल प्रेशर के। जितना पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा मोल फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो यहां पर अगर इसने लिखा है P is proportional to X, तो प्रोपोर्शनल का साइन हटा के इसने क्या लिख दिया, P equals to K H X। और ये जो के एच है ये हेनरी लॉ कांस्टेंट है, ये रहा के एच, ठीक है। इस पे न्यूमेरिकल पूछ लेता है, ये वाला जो फॉर्मूला है इस पे न्यूमेरिकल पूछ लेता है। अगर मैं इस फॉर्म में लिखता x is proportional to P, देखिए आप इसको कैसे ही कह सकते हैं, मोल फ्रैक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, पार्शियल प्रेशर के, मतलब पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा तो मोल फ्रैक्शन ज्यादा होगा। इसको आप उल्टा भी लिख सकते थे कि भाई partial pressure directly proportional to mole fraction, ठीक है, लेकिन क्योंकि पहले पार्शियल प्रेशर लग रहा है उसके बाद मोल फ्रैक्शन आ रहा है, तो आप कैसे भी लिख सकते हो। अगर आप ऐसे लिखते तो फिर आप ऐसे लिखते x equals to P upon K H, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर सॉल्युबिलिटी हमने किससे डिसाइड करी, मोल फ्रैक्शन से, कि भाई मोल फ्रैक्शन जो है वो ज्यादा आ रहा है तो सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, मोल फ्रैक्शन कम आ रहा है तो सॉल्युबिलिटी कम है। और हमने क्या कहा कि भाई मोल फ्रैक्शन किस पे डिपेंड कर रहा है, प्रेशर पे। अब हम क्या कह रहे हैं आगे, different gases have different values of K H at a definite temperature for a given solvent. यहां पर इंपॉर्टेंट बात क्या आई, अब इंपॉर्टेंट बात ये आई कि जैसे ये वाला फॉर्मूला आपने लिखा m is proportional to P, m equals to K P, तो यहां पर जब हम कोई टर्म को कांस्टेंट कहते हैं, जैसे हम कह रहे हैं कि भाई यहां पर भी जो है प्रोपोर्शनल हटेगा तो ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आ गया के, ये भी कांस्टेंट है और ये भी कांस्टेंट है। तो जब हम कोई टर्म को कांस्टेंट कहते हैं तो वो कुछ फैक्टर के लिए कांस्टेंट होती है, सबके लिए कांस्टेंट नहीं होती।
मतलब क्या हुआ कि अब यहाँ पर मैं के एच कह रहा हूँ, तो अगर मैं एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ, मतलब टेम्परेचर मैंने कांस्टेंट कर दिया, तो ये जो के एच है ये प्रेशर के लिए कांस्टेंट है, ये जो के है ये प्रेशर के लिए कांस्टेंट है। लेकिन अगर मैं गैस चेंज कर दूं तो ये चेंज हो जाएगा, सॉल्वेंट चेंज कर दूं तो चेंज हो जाएगा, टेम्परेचर चेंज कर दूं तो चेंज हो जाएगा, ये इस पर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पर मैंने क्या कर रखा है कि अगर मैं एक पर्टिकुलर गैस की बात कर रहा हूं और मैं सॉल्वेंट और टेम्परेचर को फिक्स कर रहा हूं तो ये कांस्टेंट है, मतलब ये एक्चुअल में प्रेशर के लिए कांस्टेंट है। अब यहाँ पर ये जो के एच है हेनरी लॉ कांस्टेंट है, अब आगे क्या कह रहा है ये ध्यान से सुनना, different gases have different value of K H. अलग अलग गैस के लिए हेनरी लॉ कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, अलग अलग होती है एट ए डेफिनेट टेम्परेचर। एक, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर कंपेयर करें तो अलग अलग गैस के लिए के एच की वैल्यू क्या होती है, अलग अलग होती है। फॉर अ गिवन सॉल्वेंट, अगर एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट से कंपेयर करें तो अलग अलग होती है। अब यहाँ पर फैक्टर क्या है, एच ए की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो सॉल्युबिलिटी घटेगी। मतलब अगर अलग अलग गैस के लिए हेनरी लॉ कांस्टेंट अलग अलग है, तो अगर किसी गैस के लिए हेनरी लॉ कांस्टेंट की वैल्यू ज्यादा होगी तो उस गैस की सॉल्युबिलिटी कम होगी। ये कंसेप्ट आप ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि अगर वो रीजनिंग के तौर पे क्वेश्चन बनाना चाहे तो वो क्या कहेगा, आपको अलग अलग गैस के लिए के एच की वैल्यू दे देगा और फिर पूछेगा कि सबसे ज्यादा सॉल्युबिलिटी किसकी है, सबसे कम सॉल्युबिलिटी किसकी है, या ऑर्डर में अरेंज करो। तो अब आप क्या सोचोगे, भाई मैंने तो फॉर्मूला पढ़ा था, ये मेरे को न्यूमेरिकल दे देता तो मैं कर लेता सॉल्व। अब सॉल्युबिलिटी को के एच को कैसे कंपेयर करूं, तो आप इसको इसलिए मैंने समझने के लिए ये वाला फॉर्मूला लिख दिया। भाई गैस की सॉल्युबिलिटी आप किससे डिसाइड कर रहे हो, मोल फ्रैक्शन से। अब मोल फ्रैक्शन कितना आएगा वो किस पे डिपेंड कर रहा है कि उसका पार्शियल प्रेशर अपॉन के एच। अगर के एच की वैल्यू ज्यादा है तो मोल फ्रैक्शन कम आ रहा है, मतलब उसकी सॉल्युबिलिटी क्या आ रही है, कम आ रही है। ठीक है, इस, इससे ध्यान रखना। तो अगर ये एच ए क्या लिख दिया मैंने, ये एच ए नहीं है, ये के एच है, ये एच ए क्या लिख दिया गलती से, के एच है ये। ठीक है, अगर के एच की वैल्यू ज्यादा होगी तो सॉल्युबिलिटी क्या होगी, कम। ये कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर मैंने क्या कर रखा है, चार गैस की सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर दे रखा है, तो ये आपको याद रखना है। सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर एग्जाम में पूछ सकता है, पूछ भी रखा है। ठीक है, वो ऑर्डर ना पूछे तो चार गैस दे देगा, वो पूछेगा कि इनमें से सबसे ज्यादा सॉल्युबल कौन सी है, सबसे कम सॉल्युबल कौन सी है। तो ये जो चार गैस मैंने मेंशन करी है, इसमें सबसे कम सॉल्युबिलिटी दे रखी है हीलियम की, उसके बाद दे रखी है नाइट्रोजन की, उसके बाद दे रखी है हाइड्रोजन की, और उसके बाद दे रखी है ऑक्सीजन की। तो अगर आपसे वो सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर पूछता है डायरेक्ट, तो, तो ये आपके रटा हुआ क्वेश्चन हो गया, क्योंकि आपने ऑर्डर रट लिया, हीलियम, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और फिर ऑक्सीजन। लेकिन अगर वो कंसेप्चुअली जाए तो वो क्या करेगा, के एच की वैल्यू देगा और फिर पूछेगा सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर क्या होगा। तो अब आपके लिए दो क्वेश्चन है मेरे। क्या क्वेश्चन है? एक क्वेश्चन ये है कि मैंने एक अलग से गैस मेंशन कर दी यहाँ पर जीनॉन, आपको केवल इतना बताना है कि जीनॉन की सॉल्युबिलिटी जो है वो इस ऑर्डर में कहाँ आएगी। चलो इस ऑर्डर को छोड़ दो, इस ऑर्डर में कहाँ आएगी वो नहीं पूछ रहा मैं, तो ये पूछ रहा हूँ कि ऑक्सीजन के कंपेयर में जीनॉन की सॉल्युबिलिटी क्या आएगी, ज़्यादा आएगी या कम आएगी। ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि ये जो चार गैस मैंने दे रखी है, इसको जीनॉन को छोड़ दीजिए, ये जो चार गैस मैंने दे रखी है, इन चारों गैसों में सबसे ज़्यादा केएच की जो वैल्यू है वो कौन सी गैस के लिए होगी। वापस रिपीट कर रहा हूँ क्वेश्चन कि मैंने क्वेश्चन क्या कहा कि ये चार गैस है, मैंने सॉल्युबिलिटी पूछी नहीं, मैंने सिंपल सा क्वेश्चन क्या कहा कि which of the following has highest value of K H, मतलब ये चार गैसें हैं, इनमें से चारों गैस में से हेनरी लॉ कांस्टेंट की वैल्यू सबसे ज्यादा किस गैस के लिए होगी। ये आपका दूसरा क्वेश्चन है। तो दो क्वेश्चन हो गए, एक तो ऑक्सीजन और जीनॉन में सॉल्युबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, दूसरा ये जो चार गैस मेंशन करी है इन चारों गैसों में हेनरी लॉ कांस्टेंट की वैल्यू सबसे ज्यादा किसके लिए होगी। तो आज जो है हमने क्या क्या पढ़ लिया, आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन कंपेयर कर लिया, डेविएशन पढ़ लिया, कंडीशन पढ़ लिया हमने तीन, del H mix, del V mix और Raoult's Law और हेनरी लॉ फॉलो करना चाहिए आइडियल की कंडीशन। फिर नॉन आइडियल में चले गए, फिर नॉन आइडियल में पॉजिटिव डेविएशन नेगेटिव डेविएशन में चले गए, फिर सारे हमने पॉइंट्स पढ़ लिए, एग्जाम्पल पढ़ लिए, वो आपको क्लियर हो गए। उसके बाद हमने पढ़ा हेनरी लॉ, हेनरी लॉ हमने क्या था ये पढ़ लिया, Raoult's Law हमने पढ़ लिया, तो ये आपके कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है। बेसिकली चार आपके दे रखी है, चार हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ते हैं और उन चारों को हम एक एक करके स्टडी करेंगे। तो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।